Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपका जो CTET का एग्जाम है वो 20 अगस्त को है, यानी कि परसों है। तो आज के सेशन में मैं मैथमेटिक्स से रिलेटेड आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो फॉर्मूलाज हैं, जो नियम है, वो बताने वाला हूँ। मैंने 2011 से लेकर 2023 तक आपके जितने भी CTET के एग्ज़ाम हुए हैं उनको अच्छे से देखा है, और जहाँ से भी ज्योमेट्री के क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, मैं उन फॉर्मूलाज को, उन नियम को आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ठीक है, तो आप इस क्लास को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, आपको एग्जाम के अंदर 100% हेल्प मिलेगी। ठीक है, और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी हम एक दूसरे से जुड़े रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम पढ़ेंगे रेक्टेंगल के बारे में, यानी कि आयत के बारे में। आप देख सकते हैं ये क्या है, आपकी आयत है। इसमें ये होती है आपकी लेंथ। अगर मैं आप इसको नाम दें तो ए, बी, सी और डी। तो आपकी जो डी सी है ना वो आपकी लेंथ है, और बी सी क्या है, आपकी ब्रेड्थ यानी कि आपकी चौड़ाई है। और आपको इसमें क्या याद रखना है, जो रेक्टेंगल होती है, जो आयत होती है ना, इसमें आमने सामने की जो भुजाएं हैं वो हमेशा बराबर होती हैं और पैरेलल भी होती हैं, यानी कि समानांतर होती हैं। तो यानी कि ये भुजा इस भुजा के समानांतर हो गई, और ये वाली जो भुजा है ना, ये इस भुजा के समानांतर हो गई। और इसमें प्रत्येक जो कोण होता है वो होता है आपका 90 डिग्री। कितना होता है, 90 डिग्री का। आपको बस इतना ही याद रखना है, बाकी जो डिटेल है इसमें बहुत कुछ है बताने को, वो सारी चीज़ें हम 22 अगस्त से जो मैथमेटिक्स को स्टार्ट कर रहे हैं ना, एनसीईआरटी को डिटेल से, तो वहाँ पे हर चीज़ को आराम से एक एक टर्म को डिस्कस किया जाएगा। तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। ये जस्ट आपका CTET का एग्जाम है, अभी आपको आगे टीचिंग एग्जाम भी देने हैं, तो आपका बेसिक्स का क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो देखिए अब यहाँ से दो फॉर्मूलाज के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फर्स्ट पे और सेकंड पे। तो यहाँ पे देखिए आप आयत यानी कि रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल का जो परिमाप होता है ना, यानी पेरीमीटर होता है ना, वो होता है दो इंटू में लंबाई जमा चौड़ाई। ठीक है, अब आप एक बात समझिए, ये आपकी लेंथ है, तो लेंथ एक बार काउंट हुई और लेंथ आपकी एक बार और काउंट हुई, तो यानी कि दो बार तो आपकी लेंथ काउंट हो गई। ठीक है, और देखिए ये आपकी ब्रेड्थ है और ये भी आपकी ब्रेड्थ है, तो यानी कि दो बार क्या हो गई, आपकी ब्रेड्थ काउंट हो गई। यानी कि आप अगर यहाँ से ए से चलना स्टार्ट करते हैं और आप घूम करके ऐसे जाके ऐसे और वापस जब ए पर आएंगे ना, तो दो बार तो आप लेंथ को कवर करेंगे और दो बार आप ब्रेड्थ को कवर करेंगे। तो यहाँ से क्या किया, दो ले लिया कॉमन और अंदर क्या कर दिया, लेंथ प्लस में ब्रेड्थ। यही फॉर्मूला इन्होंने बना के यहाँ पे लिख दिया। ठीक है ना, तो आपको समझ में आ गया होगा। एक है आयत का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल के अंदर जो अंदर का जो एरिया होता है ना, उसको कवर किया जाता है क्षेत्रफल के अंदर, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो एकदम सिंपल होता है, लंबाई गुणा में चौड़ाई, यानी कि लेंथ इंटू में ब्रेड्थ, ठीक है। आप समझ गए होंगे और यहाँ से ही क्वेश्चन पूछे गए हैं अब तक जो भी आपका सी टेट में आया है, ठीक है। तो देखिए इससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस को देख लेते हैं। जैसे आपके सामने क्वेश्चन है, एक आयताकार जगह की लंबाई है पंद्रह मीटर, यानी कि ये लेंथ है ना, ये तो आपकी पंद्रह मीटर दी गई है, और चौड़ाई आठ मीटर, यानी कि ये ब्रेड्थ, और ये गिवन है आपकी आठ मीटर, ठीक है। इसका क्षेत्रफल और विकर्ण की लंबाई क्या होगी, तो एक तो आपको क्षेत्रफल निकालना है और ये होता है आपका विकिरण यानी कि डायगोनल, ठीक है। तो आपको इसकी लंबाई बतानी है। तो देखिए आप कैसे निकालेंगे, मैंने इसको नाम दे दिया ए बी सी और डी। तो मैंने जस्ट अभी आपको क्षेत्रफल का फॉर्मूला बताया है। अब एरिया क्या होता है, एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू में ब्रेड्थ, एकदम सिंपल है। लेंथ कितनी है फिफ्टीन, ब्रेड्थ कितनी है एट, पंद्रह आठे एक सौ बीस मीटर में गिवन है, तो मीटर का स्क्वायर, आपको पता है जो एरिया होता है वो किस में होता है, हमेशा स्क्वायर में होता है, ठीक है। तो ये तो एरिया आ गया। अब हमसे पूछा गया है क्या निकालिए, विकिरण निकालिए, यानी कि डायगोनल निकालिए। अगर आप अच्छे से देखते हैं तो हमने देखा था ना ये कितनी डिग्री है, नाइन्टी डिग्री। तो एक आपका नाइन्टी डिग्री हो गया, ये आपका बेस हो गया यानी कि आधार हो गया, और ये क्या हो गया आपकी ऊंचाई हो गई यानी कि परपेंडिकुलर। तो अगर आप अच्छे से देखते हैं तो ये क्या हो गया आपका कर्ण हो गया, यानी कि आपका हाइपोटेन्यूज, ठीक है, जिसको हम एच से डिनोट करते हैं। तो ये आपको क्या लग रही है, एक समकोण त्रिभुज बन गई ना। तो समकोण त्रिभुज जब बन जाती है तो कर्ण को हम कैसे निकालते हैं, नॉर्मल सी बात है, लेंथ का स्क्वायर यानी कि आधार की स्क्वायर प्लस में जो ब्रेड्थ यानी कि चौड़ाई होती है या जो ऊंचाई होती है उसका स्क्वायर, और उसका क्या कर देते हैं अंडररूट, यही करते हैं ना। तो आप कीजिए, आप पंद्रह का स्क्वायर क्या होगा दो सौ पच्चीस प्लस में जो हाइट है यानी कि परपेंडिकुलर उसका स्क्वायर कितना होगा सिक्सटी फोर, और ऊपर क्या कर देंगे आप अंडररूट, इसको सम कीजिए कितना आएगा टू एटी नाइन, और जब इसका अंडररूट करेंगे तो आपका सेवनटीन आ जाएगा, और सेवनटीन मीटर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी आपकी विकिरण की लंबाई। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, आगे देखते हैं। एक आयत की लंबाई 16 सेंटीमीटर है तथा इसके विकिरण की लंबाई 20 सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल बताइए। अब देखिए आप, आयत की लंबाई यानी कि लेंथ गिवन है, कितनी गिवन है 16 सेंटीमीटर, और अब की बार आपको दे दिया इसका विकिरण यानी कि जो डायगोनल है ना वो दे दिया, कितना है 20 सेंटीमीटर। अब आपसे पूछ लिया आयत का क्षेत्रफल निकालिए। अब आपको एरिया का फॉर्मूला पता है क्या होता है, लेंथ इंटू में ब्रेड्थ। अब लेंथ तो आपके पास गिवन है 16, अब आपके पास ब्रेड्थ नहीं है यानी कि ये नहीं है आपके पास, आप इसको दूसरी भाषा में ऊंचाई भी बोल सकते हैं, क्योंकि हम क्या यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, आपकी समकोण त्रिभुज की। अगर आप देखते हैं तो ये क्या बन गई आपकी समकोण त्रिभुज बन गई ना। तो अब आप यहाँ से क्या निकालेंगे, आपको ब्रेड्थ निकालनी है, बस इतना सा काम करना है। दो तरीके हैं, एक तरीका है मैंने आपको बताया था किसके बारे में, ट्रिपलेट के बारे में। अगर आप इसको कट करते हैं तो सभी को सेम से कट कीजिए, चार चौक सोलह, चार पाँच बीस, चार से कट किया है आपने, तो इधर भी आप चार से बाद में मल्टीप्लाई करेंगे अगर डिवाइड कर रहे हैं तो, ठीक है। तो देखिए ये चार आ गया, ये पाँच आ गया, और एक को क्या हो गया आपका थ्री। मैंने बताया था ट्रिपलेट क्या होते हैं, थ्री फोर और फाइव, ये ट्रिपलेट बताए थे। तो आपको चार भी मिल गया, आपको पाँच भी मिल गया, एक थ्री की कमी थी तो आपने थ्री यहाँ पे लगा दिया। और आपने क्या किया था, चार से सभी को डिवाइड किया था, तो वापस चार से मल्टीप्लाई कर दो। तो जब इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, ट्वेल्व, ये क्या आएगा सिक्सटीन, और ये आपका ट्वेंटी है ही, तो यानी ट्वेंटी, सिक्सटीन और एक टर्म जो निकालनी थी वो कितनी आ गई आपकी, ट्वेल्व। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो यानी कि अब आपकी ब्रेड्थ भी आ गई, कितनी आ गई, ट्वेल्व आ गई ना। अब आपको क्षेत्रफल निकालना है, क्षेत्रफल में आप पुट कर दीजिए, लेंथ कितनी गिवन है आपकी सिक्सटीन और ब्रेड्थ कितनी आ गई आपकी ट्वेल्व, कर दीजिए मल्टीप्लाई, बारह छिक बहत्तर यानी कि टू सेवन, बारह एकम बारह और सात उन्नीस यानी कि एक सौ बानवे सेंटीमीटर स्क्वायर, एकदम सीधा आंसर है। ठीक है, आगे देखते हैं। अब देखिए हम पढ़ेंगे स्क्वायर के बारे में। अब आपको पता है ये आपका स्क्वायर है, इसके अंदर भी प्रत्येक जो एंगल होता है ना वो 90 डिग्री होता है। सारे के सारे एंगल कैसे होते हैं आपके 90 डिग्री होते हैं। और इसमें जो प्रत्येक भुजा होती है ना, जिसको मैं ए से डिनोट कर रहा हूं, ये क्या होती हैं, इक्वल होती हैं सारी की सारी। ठीक है, आपको ये, आपको ये याद रखना है। ठीक है, अब देखिए आप वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, भुजा गुणा में भुजा यानी कि भुजा का स्क्वायर, याद रखना भाई। वर्ग के विकिरण यानी कि डायगोनल का जो फॉर्मूला होता है ना वो क्या होता है, रूट टू इंटू में ए, ये होता है डायगोनल का फॉर्मूला, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, और जो वर्ग का परिमाप है वो क्या होता है, चार गुणा भुजा। अब आप ये भी समझ गए होंगे, चार इंटू में मल्टीप्लाई ए किया है, क्यों किया है, नॉर्मल सी बात है, अगर आप यहां से स्टार्ट करते हैं और घूम के वापस यहीं पर आते हैं तो आप ए को चार बार कर रहे हैं क्रॉस। ठीक है, तो यानी कि जब सारी भुजाएं सेम हैं तो आप ए को चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो क्या आ जाएगा, आपका परिमाप आ जाएगा। ठीक है, तो वर्ग के बारे में क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है और आपको ये याद रखना है और यहीं से ही क्वेश्चन आएगा। ठीक है, तो आप इसको हंड्रेड परसेंट याद रखना। अब क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए, एक वर्ग के विकिरण की लंबाई फोर अंडर टू है, ऐसे वर्ग के विकिरण की लंबाई क्या होगी जिसका क्षेत्रफल पहले वर्ग के क्षेत्रफल का दुगना है। देखिए क्या दे रखा है, वर्ग का विकिरण यानी कि ये आप ये भी मान सकते हैं और ये भी मान सकते हैं, डायगोनल तो दो होते हैं ना, तो आप कोई सा मान सकते हैं। अब विकिरण की लंबाई दे रखी है फोर अंडर टू। अगर आपको पता हो फॉर्मूला क्या होता है वर्ग के विकिरण का, हमने जस्ट अभी पता है किया है। ठीक है, रूट टू इंटू ए, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है, फोर रूट टू दे रखी है। अब यहां से आप क्या निकाल सकते हैं, ए निकाल सकते हैं यानी भुजा की वैल्यू, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल, क्या जाएगा, फोर आ जाएगा। तो पहले वाला जो आपका वर्ग है, स्क्वायर है, उसका एरिया क्या हो गया, आपको पता है एरिया क्या होता है, भुजा गुणा भुजा यानी कि ए का स्क्वायर, यानी कि चार का स्क्वायर कितना आ गया, सोलह आ गया। ये आपका आ गया पहले वाले का, याद रखना पहले वाले का है ये। अब आगे क्या पूछा है आपसे, ऐसे वर्ग के विकिरण की लंबाई क्या होगी जिसका क्षेत्रफल पहले वर्ग के क्षेत्रफल का दुगना है, यानी कि जो आपका सेकंड वाला जो वर्ग है ना उसका क्षेत्रफल कितना है, पहले वाले का दुगना यानी कि सोलह का दुगना यानी कि थर्टी टू।
अब आपको अच्छे से पता है क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, ए का स्क्वायर। तो ए का स्क्वायर कितना गिवन है, 32। अगर आप ए निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे, 32 का क्या करेंगे, अंडर रूट कर देंगे। अब आप इसको सोल्व करते हैं तो 16 इंटू में 2 ऐसे लिख सकते हैं ना, इसको अगर फिर से अंडर रूट करेंगे तो 4 रूट टू क्या जाएगा आपका सेकंड वाली जो त्रिभुज है ना, जिसका क्षेत्रफल कितना है 32, उसकी एक भुजा की वैल्यू आ गई। अगर भुजा की वैल्यू आ गई तो नॉर्मल सी बात है, अब आप विकर्ण की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। क्या होती है फॉर्मूला, रूट टू इंटू में ए, तो रूट टू एस टी और फोर रूट टू आप फिर से लगा देंगे। भाई एक की वैल्यू क्या है हमारे पास, फोर रूट टू आई है ना, तो रूट टू इंटू में रूट टू क्या होता है आपका टू बन जाता है, और चार क्या है गिवन है, तो चार दूनी आठ, यानी कि जो सेकंड वाला जो विकिरण है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी आठ सेंटीमीटर जितनी भी गिवन है, ठीक है। तो देखिए आगे देखते हैं, इसके अलावा आपको क्या फॉर्मूले याद रखने हैं, इनका भी यूज है भाई, सभी आप याद रखना, ठीक है, किसी को भी आप स्किप मत करना। कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल अगर आपसे पूछा जाता है तो होता है दो इंटू में लंबाई जमा चौड़ाई गुणा में ऊंचाई, ये याद रखना बस, ठीक है। आगे देखिए, त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा जाता है तो एक बटे दो गुणा में आधार यानी कि बेस इंटू में हाइट, ये आपके सामने त्रिभुज है, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। अब ये त्रिभुज की भुजाएं गिवन है, ए हो गई, बी हो गई, सी हो गई, कैसे भी मान सकते हैं आप। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होगा, एक बटे दो गुणा में बेस इंटू में हाइट। तो बेस तो क्या है आपका बी है, और हाइट हमें निकालनी होती है ये एच, तो ये होती है आपके त्रिभुज का फॉर्मूला। अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल दोबारा आपसे पूछा जाए तो आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। इसमें क्या होता है, एस और ये ऊपर अंडररूट होता है सभी के, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, और अंडर द रूट सभी का अंडर रूट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एस क्या होता है, एस आपका होता है तीनों भुजाओं का योग, ए प्लस में बी प्लस में सी डिवाइडेड बाई टू करेंगे आप, ये होती है आपकी एस की वैल्यू। और जो ए बी और सी है ये आपको पता ही है भुजाएं हैं, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको एस की वैल्यू निकालनी होती है, और जो ये भुजाएं हैं ना इनकी वैल्यू गिवन होगी और आपको सिर्फ और सिर्फ पुट करना है बस, ठीक है। आगे देखिए, आगे है आपका समबाहु त्रिभुज यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल। इसका क्षेत्रफल क्या होता है, इसका क्षेत्रफल होता है आपका root three by four, root three by में फोर इंटू में भुजा का स्क्वायर, ठीक है। जो भी आपकी साइड गिवन होगी ना, तो साइड का जो स्क्वायर होता है ये होता है आपका समबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला। और समबाहु त्रिभुज का मतलब क्या होता है, यानी कि जिसके अंदर आपकी सभी भुजाएं क्या हो, सेम हो। जैसे हमने यहाँ पर ए बी और सी मानी है ना, तो हर जगह सेम होगी, यहाँ पे भी ए, यहाँ पर भी आपकी ए होगी और यहाँ पे भी आपकी ए होगी। ये होती है आपकी समबाहु त्रिभुज, यानी कि सभी भुजाएं समान होती हैं। और अगर सभी भुजाएं समान है ना, तो जो आपके एंगल होगा ना, ये एंगल, ये तीनों जो एंगल होंगे ना, ये आपके प्रत्येक एंगल 60 डिग्री होता है, ये भी आपको याद रखना है। देखिए आपका परसों एग्जाम है, इसलिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना, मैं सिर्फ वही डिस्कस कर रहा हूँ। हर चीज़ को हम एकदम डिटेल से जब डिस्कस करेंगे ना, तो आपको एक एक चीज़ एकदम क्लियर समझ में आएगी। और वो चीज़ हम स्टार्ट करेंगे आपके CTET के बाद, जब एनसीईआरटी मैथमेटिक्स को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। आगे देखते हैं।
आपको बता चुका हूं, हम मैथ्स को स्टार्ट करेंगे। आपकी सोशल स्टडीज़ यानी कि सोशल साइंस हो गई, आपकी साइंस हो गई, कंप्यूटर हो गया, हर किसी चीज़ को हम डिटेल से आपके CTET के एग्जाम के बाद स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। और एकदम डिटेल से आपको एनसीईआरटी करवाई जाएगी। और आपको अच्छे से पता है एनसीईआरटी आपके लिए कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को दीजिए, हर जगह हंड्रेड परसेंट यूजफुल है। आपके बेसिक्स जो है ना एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद आपको क्या याद रखना है, समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, आधार गुणा ऊंचाई, आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है। आगे देखिए, समचतुर्भुज यानी जिसको हम रोम्बस बोलते हैं, अगर आपसे इसका क्षेत्रफल पूछा जाता है ना, ये भी क्या होगा, आपका आधार गुणा ऊंचाई होता है, क्योंकि ये भी क्या है, एक चतुर्भुज ही तो है, ठीक है। जैसे ये है, ये आपका रोम्बस है, और रोम्बस में क्या होता है, देखिए समचतुर्भुज यानी कि जब भी भुजाएं क्या होती हैं, सेम होती हैं, तो ये भी आपकी ए है, ये भी आपकी ए, ये भी आपकी ए और ये भी आपकी ए, सिर्फ और सिर्फ आपको ऊंचाई निकालनी होती है। तो आधार गुणा ऊंचाई क्या होता है, आपके समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है। एक दूसरा तरीका भी होता है, जब आपको विकिरण गिवन हो, यानी कि इसकी वैल्यू और आपको इसकी वैल्यू जब गिवन हो, विकिरणों की वैल्यू, तब फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई टू इंटू में जो विकिरण है ना उनका गुणनफल, ये होता है आपका समचतुर्भुज का फॉर्मूला। और यहां से आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, वन बाई टू इंटू में D one into D one, यानी जो दो आपके विकिरण है ना उनका गुणनफल, ठीक है। आगे देखते हैं, अगर आपसे चतुर्भुज का परिमाप पूछा जाता है तो नॉर्मल सी बात है सभी साइड क्या है आपकी सेम है, ए ए ए और ए, तो इसलिए क्या कर दिया फोर इंटू में क्या कर दिया साइड, यानी कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक बार ए लिखना है, ये क्या हो जाएगी आपके चतुर्भुज का परिमाप हो जाएगा। आगे देखिए, एक आपको याद रखना है समलंब के बारे में, जिसे हम ट्रेपेजियम बोलते हैं। तो समलंब चतुर्भुज यानी कि ट्रेपेजियम का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है आपका वन बाई टू इंटू में समानांतर भुजाओं का योग और इंटू में उनके बीच की दूरी, और यहां से भी आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। आपके सामने ये है ट्रेपेजियम, यानी कि आपकी ए बी और आप नीचे देखते हैं ना तो डी सी, ये क्या होती हैं, एक दूसरे के समानांतर होती हैं। ए बी समानांतर किसके है, डी सी के। समानांतर का मतलब होता है ये आपस में कभी एक दूसरे को नहीं काटेंगे। अगर आप देखते हैं तो ये लाइन ऐसे ही बढ़ती जाएगी और ये लाइन आपकी ऐसे बढ़ती जाएगी, तो ऐसा कभी नहीं होगा ये एक दूसरे को काटें, इसको बोलते हैं हम समानांतर, ठीक है। तो ए बी किसके समानांतर है, डी सी के, और ये होती है आपकी हाइट, ठीक है, ये आपकी हाइट होती है, ये आपको याद रखना है। तो फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई में टू मल्टीप्लाई में जो आपके समानांतर भुजाएं हैं ना, यानी कि ए बी, और प्लस में डी सी, इनका योग और मल्टीप्लाई में उनके बीच की दूरी, यानी कि जो आपकी हाइट होगी ना, ये हाइट उनके बीच की दूरी, ये होता है आपके समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला। ठीक है, आगे देखते हैं। अब हम इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं। देखिए आप, सबसे पहले है एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई क्रम से 16 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल बताइए। मैंने जस्ट अभी आपको बताया है इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई टू इंटू में डी वन इंटू में डी टू, यानी कि जब विकिरण गिवन हो, एकदम सिंपल सा है, वन बाई टू मल्टीप्लाई में सिक्सटीन और मल्टीप्लाई में ट्वेंटी, मल्टीप्लाई कर दीजिए भैया आप, ये दस हो जाएगा, तो यानी कितनी आ गई आपका? 160 सेंटीमीटर स्क्वायर क्या जाएगा, इसका आपका क्षेत्रफल आ जाएगा समचतुर्भुज का। ठीक है, आगे देखते हैं। एक समकोण त्रिभुज के आधार तथा कर्ण की लंबाई क्रमशः 12 सेंटीमीटर तथा 13 सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, अब जो त्रिभुज का क्षेत्र का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया इज इक्वल टू में बेस इंटू में हाइट, यानी कि आधार गुणा में ऊंचाई, यही होता है ना एक सिंपल फॉर्मूला। एक मैंने आपको एस वाला फॉर्मूला बताया था, ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमें गिवन है आधार, तो यानी कि ये वाला फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं। तो देखिए समकोण त्रिभुज के बारे में बात हो रही है, तो ये है आपकी समकोण त्रिभुज जिसके अंदर आपका आधार गिवन है 12 सेंटीमीटर और आपको कर्ण गिवन है ना, यानी कि ये वाली वैल्यू, ये वैल्यू आपके पास गिवन है 13 सेंटीमीटर। अब आपसे पूछा है त्रिभुज का क्षेत्रफल, किस किस के यूज की जरूरत है हमें, एक तो हमें बेस चाहिए जो गिवन है 12, एक हमें हाइट चाहिए जो आपकी नहीं है, तो यानी कि ये मान लिया हमने हाइट, यानी कि आपका परपेंडिकुलर जिसको हम लंब बोलते हैं, ठीक है। तो आप कैसे निकालेंगे आपको पता है पाइथागोरस थ्योरम के बारे में जो हमने पीछे भी यूज की है। कैसे निकालते हैं, नॉर्मल सी बात है, पाइथागोरस थ्योरम में क्या करते हैं, इसका स्क्वायर यानी कि आपका 13 का स्क्वायर किसके इक्वल टू होता है एच स्क्वायर के और प्लस में ट्वेल्व के स्क्वायर के, यही होता है ना। तो आप नॉर्मल सी बात है, यहाँ से अगर एच स्क्वायर निकालते हैं तो तेरह का स्क्वायर क्या होगा 169, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा 144। जब आप इसको माइनस करते हैं तो कितना आता है आपके पास 25, ये आएगा ना, यही आएगा आपका, नॉर्मल सी बात है। अब आपको यहाँ से एच की वैल्यू निकालनी है तो एच क्या हो जाएगा 25 का अंडर रूट, यानी क्या आ गई आपकी 5 आ गई। तो एच की वैल्यू क्या मिल गई आपको 5 मिल गई। मैंने शॉर्टकट बताया, आपको अच्छे से पता होगा इन चीज़ों के बारे में, ठीक है। तो एच की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 5 आ गई ना। अब आपको क्षेत्रफल निकालना है, पुट कर दीजिए बस वन बाई टू इंटू में बेस कितना है ट्वेल्व और आपकी हाइट कितनी आई है फाइव, कट कर दीजिए तो छः की बारह, छः पंजे तीस, यानी कि थ्री थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ गया आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। आप समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है। अब देखिए आप समबाहु त्रिभुज का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, बस हम पहले भी कर चुके हैं, मैंने आपको जस्ट अभी बताया था समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला। तो एरिया क्या होता है root three by four into में भुजा का स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए आप समबाहु, समबाहु का मतलब है जिसके अंदर सभी भुजाएं समान हो, ये भी आपकी ए, ये भी ए और ये भी ए, और अगर आप भुजाएं समान है तो मैंने बताया था एंगल भी क्या होंगे आपके, प्रत्येक एंगल 60 डिग्री का होगा, क्योंकि तीनों जो एंगल है ना उनका योग होता है 180 डिग्री।
ठीक है। ये सब चीज़ें हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। अभी जस्ट आपका एग्जाम है ना, तो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो एकदम फास्ट तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ पे रूट थ्री बाई फोर और भुजा का स्क्वायर, यानी कि टेन को आप दो बार मल्टीप्लाई करना है आपको। अब कट कर दीजिए, दो दूनी चार, दो पाँच दस, फिर से कर दीजिए, दो पाँच दस, पापा पच्चीस, यानी कि पच्चीस रूट थ्री क्या जाएगा आपका सेंटीमीटर स्क्वायर। सीधा और सिंपल सा आंसर था। आगे देखते हैं। देखिए अगर आपको लगता है ना आपको रिवीजन की जरूरत है, आपकी अभी अच्छे से तैयारी नहीं हुई है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वीडियोस का लिंक डाल रहा हूँ, जो प्लेलिस्ट है ना उनका लिंक डाल रहा हूँ। अगर आप देखना चाहें तो इन क्लासेस को देख सकते हैं, आपके लिए हंड्रेड परसेंट बेनिफिशियल रहेंगी क्लास, ठीक है। जिसमें आपको ईवीएस की थ्योरी क्लासेस मिल जाएगी, पीवाईक्यू सीरीज भी मिल जाएगी, जिसमें 2011 से 2023 तक जितने भी क्वेश्चंस है ना सभी को कवर किया गया है, ठीक है। हिंदी की थ्योरी क्लासेस मिलेंगी, पीवाईक्यू क्लासेस भी मिल जाएंगी आपको, cdp की थ्योरी क्लासेस और cdp की पीवाईक्यू सीरीज भी, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी वहाँ पे आपको मिलेगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इन सब की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके अलावा आपको याद रखना है वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला एकदम इजी है, सभी को पता है, पाई आर स्क्वायर, ये आपकी आर है यानी कि त्रिज्या, रेडियस, ठीक है, और ये आपका डायमीटर होता है यानी कि व्यास, आपको पता होंगी ये सारी चीजें। तो क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है होता है पाई आर स्क्वायर, और जो पाई की वैल्यू होती है ना वो आपकी बाईस बटे सात होती है, या फिर थ्री पॉइंट वन फोर, लेकिन मैक्सिमम टाइम हम बाईस बटे सात से ही करते हैं, ठीक है। और वृत्त की अगर आपसे परिधि पूछी जाती है, परिधि को बोलते हैं परिमाप, तो ये होता है आपका टू पाई आर, यानी कि ये सरकमफेरेंस, ये जो कंप्लीट होती है ना ये आपकी टू पाई आर होती है, तो ये भी आप याद रखना। अब देखिए इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, तो देखिए आप इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ आपका सीटेट के अंदर पूछा जा चुका है इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए आपसे पास गिवन है अट्ठासी किलोमीटर की दूरी तय करने में एक पहिया एक हजार चक्कर लगाता है, तो इस पहिए का व्यास बताइए। भाई नॉर्मल सी बात है, आपके सामने ये क्या है, एक पहिया है, एक टायर है आपके सामने, ठीक है। और ये क्या कर रहा है, अट्ठासी किलोमीटर की दूरी तय करने में एक पहिया एक हजार चक्कर लगाता है। एक हजार चक्कर लगाए तो यानी कि एक चक्कर लगाया होगा, एक चक्कर से इसने स्टार्ट किया होगा, और तब ऐसे करते करते एक हजार चक्कर लगाए ना, और टोटल दूरी कितनी तय की इसने, अट्ठासी किलोमीटर। तो आप क्या करेंगे भाई, नॉर्मल सी बात है, अट्ठासी किलोमीटर को आप अट्ठासी हजार क्या हो गए, मीटर हो गए आपके, और आप इसको अगर एक हजार से डिवाइड कर देते हैं तो आपके पास क्या आ गया, एक चक्कर की वैल्यू आ गई, यानी कि अट्ठासी मीटर एक चक्कर की वैल्यू आ गई आपके सामने। तो यहाँ पे एक चक्कर की वैल्यू का मतलब क्या है, ये किसकी वैल्यू है, आपकी टू पाई आर की वैल्यू है, टू पाई आर। तो नॉर्मल सी बात है, पुट कर दीजिए आप, टू पाई आर क्या होगा आपका अट्ठासी, वैल्यू पुट कीजिए, टू इंटू में बाईस बटे सात इंटू में R equal to eighty eight, आपको आर की वैल्यू निकालनी है, निकाल दीजिए आप, अट्ठासी ये इस साइड आएगा, क्या आएगा, सेवन अपॉइंट ट्वेंटी टू हो जाएगा। ये इधर मल्टीप्लाई में है तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। कर दीजिए कट, बाईस चौक अट्ठासी, दो से कट करेंगे, दो दूनी चार, सात दूनी चौदह, यानी कि आर की वैल्यू आ गई आपकी टू, ये आ गई आपकी आर की वैल्यू। और आर की वैल्यू क्या आई है, चौदह। और आपको पता है डायमीटर यानी कि व्यास क्या होता है, आर का दो गुना यानी कि टू आर. तो टू आर की वैल्यू क्या होगी, चौदह गुना में दो यानी कि अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो आपका व्यास कितना आ गया, अट्ठाईस सेंटीमीटर, यही आपसे पूछा गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा देखिए आप, आपको घनाभ का यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है क्यूबॉइड से, तो आपको याद रखने हैं, सिर्फ इतने ही फॉर्मूले याद रखने हैं। अगर आपसे पूछा जाए घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो वो होता है आपका दो गुणा में एल बी, बी एच और एच एल। अब आप समझ गए होंगे एल बी का मतलब क्या है, लेंथ इंटू में ब्रेड्थ, ब्रेड्थ इंटू में हाइट और हाइट इंटू में लेंथ। ठीक है, याद रखना, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है, जहाँ पे एल, बी और एच क्या है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। ठीक है, अगर आपसे आयतन पूछा जाता है तो वो होता है लंबाई गुणा में चौड़ाई और गुणा में ऊंचाई, ये आपके आयतन का फॉर्मूला होता है। ठीक है, और अगर आपसे विकिरण पूछा जाए तो आपका होता है एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में एच स्क्वायर और कंप्लीट का अंडररूट, ये होता है आपका विकिरण का फॉर्मूला। और आप देख सकते हैं ये आपका घनाभ है, ये आपकी लेंथ हो गई, ये क्या है आपकी ब्रेड्थ और ये होती है आपकी हाइट। और जो मैंने घनाभ का विकिरण पूछा है ना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, तो किस तरह का पूछा जाएगा वो देखते हैं हम। देखिए उसके बाद आपको क्या याद रखना है, घन का क्षेत्रफल याद रखना है। क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, सिक्स इंटू में ए स्क्वायर। ए क्या है, ए की मतलब होता है भुजा, यानी क्यूब की भुजा। तो आपको पता होगा जो घन होता है ना उसमें सभी भुजाएं क्या होती हैं, सेम होती हैं। तो एक मीटर, एक मीटर, एक मीटर हम मानकर चले हैं। ठीक है, और आयतन क्या होता है आपका भुजा का क्यूब यानी कि ए क्यूब। आपको सिर्फ इतने ही फॉर्मूले याद रखने हैं और यहाँ से क्वेश्चन आपका आ जाएगा। देखिए आगे, अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। बारह मीटर लंबे, नौ मीटर चौड़े तथा आठ मीटर ऊंचे कमरे में अधिकतम किस लंबाई का बांस रखा जा सकता है? तो आप एक बात बताइए, ये आपके पास क्या है, एक रूम है, ठीक है, ये रूम गिवन है, तो नॉर्मल सी बात है इसकी लेंथ भी है, इसकी चौड़ाई भी है और इसकी क्या होती है आपकी ऊंचाई भी होती है। यहाँ पर पूछा है अधिकतम किस लंबाई का बांस रखा जा सकता है। तो आप नॉर्मल सी बात, आप एक बात बताइए, आप ऐसे रखेंगे या फिर आप ऐसे रखेंगे या फिर आप ऐसे रखेंगे? अगर आपको अच्छे से पता हो, जब हम समकोण त्रिभुज बनाते हैं तो वहां पे सबसे लंबी लेंथ क्या होती है, आपकी कर्ण होती है, हाइपोटेन्यूज। तो नॉर्मल सी बात है, आप अगर लेंथ के अकॉर्डिंग रखेंगे तो ये भी आपकी छोटी रहेगी, अगर आप ब्रेड्थ यानी कि परपेंडिकुलर रखेंगे तब भी आपकी छोटी रहेगी, लेकिन अगर आप परपेंड ये इसको हाइपोटेन्यूज यानी कि कर्ण के अनुसार रखते हैं ना, तो वो आपकी सबसे लंबी लेंथ होती है। और ये पाइथागोरस थ्योरम के अंदर हम पढ़ चुके हैं, यानी कि आप जो बांस रखोगे ना वो आप इस तरीके से रखोगे, विकिरण के तौर पे रखोगे।
यानी कि निष्कर्ष ये निकला, यहाँ से आपको यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है विकिरण की लंबाई, यानी कि आपको विकिरण निकालना है। और विकिरण का फॉर्मूला जस्ट अभी हमने किया था, कैसे किया था आप फिर से देख लीजिए। क्या बताया था मैंने, लेंथ का स्क्वायर, ब्रेड्थ का स्क्वायर और हाइट का स्क्वायर और कंप्लीट का अंडर रूट। तो कर दीजिए आप। अब लेंथ आपके पास कितना गिवन है, ट्वेल्व गिवन है, यानी कि ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा वन फोर्टी फोर, प्लस में नाइन का स्क्वायर क्या होगा एट्टी वन, और प्लस में एट का स्क्वायर क्या होगा सिक्सटी फोर, और इनकम्प्लीट का क्या करते हैं फिर लास्ट में अंडर रूट ऐड कीजिए आप, चार और एक पाँच, और पाँच और चार नौ, आठ छः चौदह, चौदह और चार अठारह, एक, और आपका एक और एक दो, यानी कि दो सौ नवासी। इसका जब अंडर रूट करेंगे तो क्या आएगा आपके पास, सत्रह आएगा, नॉर्मल सी बात है। तो सबसे अधिकतम लंबाई क्या होगी, सत्रह मीटर होगी, यानी कि आप अधिकतम सत्रह मीटर का जो बांस है वो आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ये एकदम ईजी है अगर आपको फॉर्मूलाज याद है तो, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए एक घन यानी कि क्यूब का जो क्षेत्रफल है वो तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर दे रखा है, वर्ग सेंटीमीटर। आपको पता है क्षेत्रफल किसमें होता है, आपका सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर होता है, ठीक है। तो इसका आयतन पूछा है। अब आपको अच्छे से पता होगा घन का क्षेत्रफल क्या होता है, सिक्स इंटू में ए स्क्वायर, हमने जस्ट अभी पढ़ा था। तो इसकी वैल्यू कितनी गिवन है, थ्री एटी फोर, और हमें निकालना क्या है, आयतन। और आयतन का फॉर्मूला भी हमें पता है, ए का क्यूब। तो कहने का मतलब हमें ए चाहिए, तो ए आपका यहाँ से निकला आएगा ना, क्योंकि आपकी वैल्यू गिवन है। तो ए स्क्वायर क्या होगा यहाँ से, देखिए आप थ्री एटी फोर और डिवाइडेड बाई में सिक्स कट कर दीजिए, छः छः छत्तीस बजे कितने, फिर से दो, छः चौक चौबीस, यानी कि सिक्सटी फोर आ गया। तो एक की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्सटी फोर का अंडर रूट कर दीजिए, एट आ गई आपके पास, एट आ गई ना। और आपसे पूछा क्या है, आयतन पूछा है, तो एट का क्यूब क्या होता है, आठ आठ चौसठ, और चौसठ को एक बार और आठ से कर दीजिए आप, यानी कि आपके पाँच सौ बारह। तो पाँच सौ बारह क्या जाएगा आपका, और पाँच सौ बारह क्यूब में आएगा, ठीक है, क्योंकि आयतन को हम क्यूब के अंदर लिखते हैं, ठीक है। तो पाँच सौ बारह सेंटीमीटर क्यूब क्या जाएगा आपका, आयतन आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ज्योमेट्री से अगर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, तो सिर्फ इतने ही पूछे जाएंगे और यहीं से पूछे जाएंगे। इस क्लास को आप अच्छे से देख लेना और जो फॉर्मूलाज मैंने बताए हैं उनको आप अच्छे से रिवाइज कर लेना, आराम से ईजिली आपका क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, थैंक यू।